नमस्कार बच्चों, आज हम <coughs> कक्षा 10 एक्सरसाइज 11.2 का प्रश्न सात करने जा रहे हैं। प्रश्न है, किसी चूड़ी की सहायता से एक वृत्त खींचिए। वृत्त के बाहर एक बिंदु लीजिए। इस बिंदु से वृत्त पर स्पर्श रेखाओं की रचना कीजिए। तो प्रश्न बड़ा सरल है बच्चों, आइए इसको करके देखते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए एक चूड़ी। तो ये हमने एक चूड़ी ली है बच्चों, ठीक है, ये सबके घरों में आराम से मिल जाती है, ठीक है। हमने इस चूड़ी को कागज पे रखना है और एक वृत्त की रचना करनी है। तो इस प्रकार से आप पेंसिल से इस चूड़ी के चारों तरफ पेंसिल, पेन घुमाकर एक वृत्त की रचना करेंगे। ये देखिए, ये हमने एक वृत्त की रचना की है। <clears throat> अब बच्चों, हमने <clears throat> इसके बाहर कहीं भी मान लीजिए एक बिंदु लिया है, ये इस बिंदु का नाम है P। अब हमने इस बिंदु से इस वृत्त पर स्पर्श रेखाएं खींचनी है। यदि आपको याद हो, स्पर्श रेखाएं खींचने के लिए हम क्या करते थे, इस बिंदु को वृत्त के केंद्र के साथ ज्वाइन करके उसका लंब समद्विभाजक बनाते थे। परंतु समस्या यह है, क्योंकि हमने यह चूड़ी की मदद से वृत्त बनाया है, इसलिए हमारे पास इस वृत्त का केंद्र नहीं है। तो बच्चों, सबसे पहला काम यह है कि हमें इस वृत्त का केंद्र ढूंढना होगा। वो कैसे ढूंढेंगे, आइए देखते हैं। इस वृत्त पर बच्चों कहीं भी दो इस प्रकार से जीवाएं बनाइए, कहीं पर भी आप बना सकते हैं, ठीक है बच्चों। <coughs> क्यों बनाई है ये जीवाएं? अब हम इन जीवाओं के बनाएंगे लंब समद्विभाजक, क्योंकि हमें पता है वृत्त पर दो जीवाओं के जो लंब समद्विभाजक हैं, दोनों जहां आपस में मिलेंगे वो वृत्त का केंद्र होता है। आइए देखते हैं। ये देखिए, ये एक जीवा है, ठीक है बच्चों, इंग्लिश में इसको कोड कहते हैं। आधी से ज्यादा हम इसका लंब समद्विभाजक बना रहे हैं, तो पता है ना आपको, आधी से ज्यादा प्रकार खोल के ऊपर नीचे निशान, और दूसरे कोने से भी उतनी ही त्रिज्या के साथ ऊपर नीचे निशान। अब ये हमारे पास दो चापें आ गई। हम क्या करेंगे, डॉटेड लाइन की मदद से इनको आपस में ज्वाइन करेंगे।
ये हो गया इस एक जीवा का लंब समद्विभाजक। इसी प्रकार से बच्चों हम इस जीवा का भी लंब समद्विभाजक बनाएँगे। तो फिर से आधी से ज्यादा प्रकार खोलिए, एक चाप ऊपर और एक चाप नीचे, उतनी ही त्रिज्या के साथ दूसरे छोर से एक चाप ऊपर एक चाप नीचे। और हम क्या करेंगे बच्चों, इन्हें स्केल की मदद से, ये दोनों चापों को स्केल की मदद से आपस में मिला देंगे इस प्रकार से। और बच्चों जहाँ पर ये दोनों लंब समद्विभाजक आपस में मिल रहे हैं वही होगा इस वृत्त का केंद्र। यानी देखिए यहाँ पर इस बिंदु पर ये दोनों लंब समद्विभाजक मिल रहे हैं, इसका मतलब यही इस वृत्त का केंद्र है ओ। अब वृत्त का केंद्र हमें प्राप्त हो गया, वृत्त के बाहर एक बिंदु है P, तो हमें क्या करना है, ओपी को ज्वाइन करना है और इस ओपी का भी लंब समद्विभाजक बनाना है। <clears throat> तो आधी से ज्यादा प्रकार खोल लेते हैं हम। और बच्चों यहाँ पर पिन रखा, आधी से ज्यादा प्रकार खोल के ऊपर भी चाप और नीचे भी उतनी ही त्रिज्या के साथ P को केंद्र मानकर ऊपर भी चाप और नीचे भी चाप। अब इन दोनों को हम फुट्टे की मदद से ज्वाइन करेंगे। देखिए इस प्रकार से। ऐसा करने से हमें इनका मध्य बिंदु ये प्राप्त होगा। इस मध्य बिंदु को हम नाम दे देते हैं M। अब हम क्या करेंगे बच्चों, M को केंद्र मानेंगे और जितना MP है उतनी त्रिज्या लेंगे और एक वृत्त बनाएँगे। आप देखेंगे यह O और P दोनों बिंदुओं से होकर गुजरेगा। अब बच्चों देखिए, इस ग्रीन वृत्त जो अभी बनाया, इसने आपके पहले वाले वृत्त को दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद किया है। एक है बिंदु यह वाला, इसको नाम दे दीजिए A, और एक बिंदु है यह वाला, इसको नाम दे दीजिए B। अब P बिंदु से A और B को ज्वाइन कर दीजिए।
P से ए को ज्वाइन किया ये, और P को B से ज्वाइन किया इस प्रकार से। तो बच्चों, हमने देखिए ये दो स्पर्श रेखाएँ PA और PB बना दी हैं। मैं एक बार पुनः रिपीट कर देता हूं। हमने चूड़ी की मदद से एक पिंक वाला ये वृत्त बनाया था। उसके बाद हमने इसकी दो जीवाएं ली, दोनों जीवाओं के लंब समद्विभाजक बनाए। जहां वो लंब समद्विभाजक मिले वह इस पिंक वृत्त का केंद्र आया। बाहर एक पॉइंट लिया P, कहीं भी PO को ज्वाइन किया, उसका लंब समद्विभाजक बनाया, उससे M बिंदु प्राप्त हुआ। M को केंद्र मानकर MP त्रिज्या लेकर एक वृत्त बनाया, जिसने आपके पहले वाले वृत्त को दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद किया, P को A से और B से ज्वाइन कर दिया। तो ये चूड़ी वाला जो वृत्त था उस पर हमने बाहर वाले बिंदु से दो स्पर्श रेखाएं बना दी हैं। बच्चों, अलग अलग कलर्स का प्रयोग करके हमने आपको इस वीडियो के माध्यम से यह प्रश्न समझाने का प्रयास किया है, यह रचना समझाने का प्रयास किया है, परंतु आपने अपनी नोटबुक में केवल पेंसिल का ही प्रयोग करना है। हम पेंसिल का प्रयोग करते तो आपको वीडियो में दिखाई नहीं देता, इसीलिए हमने स्केच का प्रयोग किया है। आप पेंसिल के प्रयोग से ही इसे अच्छे से कीजिएगा। आशा करता हूं हमारा यह प्रयास आपको यह प्रश्न समझाने में सफल हुआ होगा। यदि आप इस प्रश्नावली के अन्य प्रश्नों को समझना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके आप वहां पर अन्य प्रश्नों के वीडियोस देखकर उन्हें अच्छे से समझ सकते हैं। धन्यवाद बच्चों।